Hello students, welcome to AYUSHMAN CLASSES। तो हम लोग क्लास टेंथ के लिए कोर्स स्टार्ट किए हुए थे, ठीक है, और इसमें हम लोग दो चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, चैप्टर ऑफ रियल नंबर्स और पॉलिनॉमियल वाला चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो इन लेक्चर्स में हम लोग MCQ टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं और जो असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, साथ ही साथ जो आपको केस स्टडी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं उसको फिलहाल हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, और जो डिस्क्रिप्टिव टाइप के क्वेश्चंस होंगे उसको हम लोग सेकेंड राउंड में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो उन लेक्चर्स को अगर आपने नहीं देखा है तो उसका प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है, तो आपको AYUSHMAN CLASSES यूट्यूब चैनल पर जाना है, उसकी प्लेलिस्ट में आपको क्लास टेंथ का कंप्लीट कोर्स आपको जो है मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप मेरे whatsapp group में जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए भी वीडियो के नीचे जो एक लिंक दिया गया है, वहाँ से आप जो whatsapp group में जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक का बटन दबाना नहीं भूलिएगा, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हमारा जो न्यू चैप्टर स्टार्ट होने वाला है उसका नाम है pair of linear equations in two variables, ठीक है। चैप्टर नंबर थ्री है एनसीईआरटी का। तो सबसे पहले कुछ हम लोग कॉन्सेप्ट्स का रिवीजन करेंगे, उसके बाद हम लोग फिर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो देखिए पहला हमारा डेफिनेशन क्या है, linear equation in two variables होता क्या है। An equation of the form a x plus b y plus c is equal to zero where a b c are real numbers, where a is not equal to zero and b is not equal to zero is called a linear equation in two variables x and y. For example, seven x minus three y minus two is equal to zero, four x plus nine y is equal to fourteen etcetera. ठीक है, तो, तो डेफिनेशन ये हो गई कि कोई भी हमारा जो ये लीनियर इक्वेशन इस तरीके का होता है a x plus b y plus c is equal to zero, और अगर यहाँ पे a is not equal to zero, b is not equal to zero है तो हम कह देते हैं कि ये linear equation in two variable है। और चैप्टर का हमारा नाम क्या है, चैप्टर का नाम है pair of linear equation in two variables. तो लीनियर इक्वेशन लेंगे लेकिन दो दो लीनियर इक्वेशन को एक साथ लेके हमें उसके बारे में डिस्कशन करना है, ठीक है। तो अगला देखिए हेडिंग हमारा क्या है, solution of linear equation in two variable, ठीक है। दो लीनियर इक्वेशन आपको दे दिए जाएँ तो उसका सॉल्यूशन का क्या मतलब है। तो the values of the variables which satisfy the given linear equation is called solution of the linear equation. So x comma y is the solution of linear equation a x plus b y plus c is equal to zero. जैसे मैं आपको कह दूं कि x plus y is equal to मान लिया कि फाइव है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे कह दूं कि x is equal to one ले लीजिए और y is equal to four और सपोर्ट करिए तो one plus four is equal to five, मतलब कितना आ जाएगा फाइव is equal to five. तो ये जो x और y की वैल्यू है इस लीनियर इक्वेशन को सेटिस्फाई करती है, तो ये इस लीनियर इक्वेशन का क्या हो जाएगा, सोल्यूशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सोल्यूशन हो जाएगा। ऐसे ही इस लीनियर इक्वेशन का और भी सोल्यूशन बताए जा सकते हैं, जैसे x is equal to zero और y is equal to five ले लें तो x is equal to zero और y is equal to five रखेंगे तो zero plus five is equal to five, फिर से L H S R H S क्या आ जाएगा, बराबर आ जाएगा, और फिर से हम कहेंगे कि जीरो कामा फाइव भी इस लीनियर इक्वेशन का सोल्यूशन है। तो एक लीनियर इक्वेशन अगर आपको दे दिया जाए तो उसके कितने सोल्यूशन होते हैं, उसके इन्फानाइट सोल्यूशन होते हैं, ठीक है। एक लीनियर इक्वेशन, इसका रीजन इस ये है कि क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि लीनियर इक्वेशन का जब ग्राफ हम ड्रॉ करते हैं तो हमेशा क्या आता है, स्ट्रेट लाइन आता है, और स्ट्रेट लाइन में कितने पॉइंट्स होते हैं, इन्फानाइट पॉइंट्स होते हैं। इसका हर एक पॉइंट लीनियर इक्वेशन का क्या होता है, सोल्यूशन होता है, ठीक है। इसका हर एक पॉइंट लीनियर इक्वेशन क्या होता है, सोल्यूशन होता है। तो चूंकि इस पर इन्फानाइट पॉइंट्स लाई करते हैं इसलिए इसके कितने सोल्यूशन आते हैं, इन्फानाइट सोल्यूशन आते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। Simultaneous linear equation in two variable. Simultaneous का मतलब दो दो इक्वेशन को एक साथ लेके चलना है। Two linear equations in two unknowns variables x and y are said to form system of simultaneous linear equation if each of them is satisfied by the same pair of values of x and y. The general form of pair of linear equation is this: a1x plus b1y plus c1 is equal to 0, a2x plus b2y plus c2 is equal to 0, where a1, a2, b1, b2, c1, c2 are real numbers such that a1 square plus b1 square is not equal to 0, a2 square plus b2 square is equal to not 0. It means either a1 or b1 may be 0, but not both of them together should be 0. Similar condition exists for a2 and b2. देखिए ये कह रहे हैं कि अगर पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन की बात करें तो उसका जनरल फॉर्म क्या हो जाएगा, a one x plus b one y plus c one is equal to zero, और दूसरा लीनियर इक्वेशन हम लोग लिखेंगे a two x plus b two y plus c two is equal to zero. तो इसमें कंडीशन इन्होंने ये लगाया, जैसे पहले इक्वेशन की बात करें तो इन्होंने लिख दिया a one square plus b one square is not equal to zero. इसका मतलब ये हुआ कि दोनों एक साथ जीरो नहीं होना चाहिए, ए वन और बी वन दोनों एक साथ जीरो नहीं होने चाहिए, क्योंकि अगर दोनों एक साथ जीरो होगा तो सिर्फ इसमें बचेगा constant is equal to zero, तो फिर वो लीनियर इक्वेशन नहीं रह पाएगा, linear equation in two variable नहीं रह पाएगा। इसी तरीके से अगर इसको आप बोल रहे हैं कि this is the linear equation in two variable, तो यहाँ पे आपको क्या होना चाहिए, a two square plus b two square is not equal to zero, दोनों एक साथ जीरो नहीं होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं next, consistent and inconsistent system of linear equations क्या होते हैं। तो consistent system of linear equation का मतलब ये हो गया कि अगर आपको पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन दिया रहे उसका सोल्यूशन एग्जिस्ट करे तो उसको हम लोग कंसिस्टेंट सिस्टम बोलते हैं, और उसका कोई भी सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा तो हम कहते हैं वो inconsistent system of linear equations है। आई डेफिनेशन देख लेते हैं। Consistent system of linear equation, a system of two linear equations in two unknown variable is said to be consistent if it has at least one solution, कम से कम एक सोल्यूशन एग्जिस्ट करता हो। Suppose two linear equations are a one x plus b one y plus c one is equal to zero and a two x plus b two y plus c two is equal to zero. Case one, अब देखिए अगर दो लीनियर इक्वेशन आपको दे दिए जाएं, a one x plus b one y plus c one is equal to zero और a two x plus b two y plus c two is equal to zero, तो दो लीनियर इक्वेशन का मतलब आपके पास दो लाइन आ गई। अब एक प्लेन में अगर आपको कहा जाए कि दो लाइन आप ड्रॉ करिए, तो दो लाइन आप इसमें कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, या तो दो लाइन आप इस तरीके से ड्रॉ करेंगे, लाइन मतलब कैसी हो जाएगी, इंटरसेक्टिंग लाइन हो जाएगी, या तो दो लाइन आप इस तरीके से ड्रॉ कर पाएंगे, उसमें दोनों लाइन क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी, या तो दोनों लाइन आप इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं कि दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर क्या कर जाए, ओवरलैप कर जाए। तो यही तीन कंडीशंस पॉसिबल हैं, इसके अलावा कोई चौथा केस पॉसिबल नहीं होता है। मतलब दो लाइन आपको दे दिए जाएं एक प्लेन में ड्रॉ करने के लिए, सिर्फ आप ये तीन तरीके हैं जिससे आप दो लाइन को एक प्लेन में क्या कर सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं। इसके अलावा कोई चौथा कंडीशन इसमें नहीं बनता है। कभी-कभी स्टूडेंट के माइंड में आता है कि सर देखिए एक केस ऐसा भी ये भी बन गया, तो यहाँ पर देखिए ये जो लाइन है ना, ये आगे चल के जो फिर से क्या करेगी, इंटरसेक्ट करेगी, ठीक है। तो ये भी कौन सा केस हो गया, ये इंटरसेक्टिंग वाला केस हो जाता है। तो इसका मतलब अगर एक प्लेन में आपको दो लाइन दे दी जाए तो उसको हम लोग तीन तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। या तो कैसी लाइन आएगी, इंटरसेक्टिंग लाइन आएगी, या तो पैरेलल लाइन आएगी, या तो लाइन कैसी आएगी, ओवरलैपिंग लाइन या कोइंसिडेंट लाइन्स आएगी।
अगर लाइन इंटरसेक्ट करेगा एक पॉइंट पे तो इसका कितना सोल्यूशन आएगा, इसका यूनिक सोल्यूशन आएगा, मतलब एक सोल्यूशन आएगा, ठीक है। उस समय कितने सोल्यूशन आते हैं, यूनिक सोल्यूशन आते हैं। और लाइन कहीं भी इंटरसेक्ट नहीं करेगी, इसका मतलब उस केस में हमारे पास क्या आएगा, नो सोल्यूशन आएगा। और अगर लाइन ओवरलैपिंग लाइन हो गई तो सारे के सारे पॉइंट कॉमन हो गए, इसका मतलब इसके इस केस में हमारे पास कितने सोल्यूशन आते हैं, इनफाइनाइट सोल्यूशन हमारे पास आते हैं, ठीक है। अब तो कंडीशंस भी हम लोग लिख लेते हैं लगे हाथ कि अगर आपको दो लीनियर इक्वेशन दे दिया जाए, a one x plus b one y plus c one is equal to zero and a two x plus b two y plus c two is equal to zero, तो अगर यूनिक सोल्यूशन हमारा कब आता है, यूनिक सोल्यूशन हमारा तब आता है जब a one upon a two is not equal to b one upon b two, ठीक है। A one upon a two is not equal to b one upon b two, तो उस समय क्या आता है, यूनिक सोल्यूशन आता है। नो सोल्यूशन हमारा कब आता है, जब a one upon a two is equal to b one upon b two but not equal to c one upon c two, तो उस केस में हमारे पास क्या आता है, नो सोल्यूशन आता है। और इनफाइनाइट सोल्यूशन हमारे पास कब आते हैं, a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two, ऐसा जब होगा तो हमारे पास इनफाइनाइट सोल्यूशन आते हैं। तो इन सबको लिखने का मतलब क्या है, देखिए मैं थोड़ा समझाता हूँ एग्जाम्पल देके आपको। जैसे लिखा है two x plus three y is equal to five और दूसरा लीनियर इक्वेशन लिखा हुआ है three x plus two y is equal to seven. तो यहाँ पे आप देखेंगे इसको ए वन बोलेंगे, एक्स का कोफिशिएंट ए वन, यहाँ पे थ्री क्या हो गया बी वन, यहाँ पे नीचे थ्री क्या हो गया ए टू और ये क्या हो गया बी टू। तो अगर हम a one upon a two निकालने जाएँ तो a one upon a two कितना आ जाएगा, टू बाई थ्री आ जाएगा, एक्स के कोफिशिएंट को कम को डिवाइड कर रहे हैं। और b one upon b two अगर हम लोग निकालने जाएँ तो कितना आ जाएगा, थ्री बाई टू आ जाएगा। तो क्या a one upon a two b one upon b two के बराबर है? जवाब आपका आएगा नहीं है। तो जब a one upon a two b one upon b two के बराबर नहीं आता है तो उसमें लाइन इंटरसेक्ट करती है और उस केस में हमारे कितने सोल्यूशन आते हैं, यूनिक सोल्यूशन आते हैं। तो जब भी आप इन दोनों लाइन का ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो लाइन आपको कैसी मिलेगी, इंटरसेक्टिंग लाइंस मिलेगी। तो यही इस कंडीशंस का मतलब है। तो देखिए पहले केस में ये लिया गया है कि when two lines intersect each other at one point then the system of equations is called consistent with unique solution. अगर दो लाइन इंटरसेक्ट करेगी एक पॉइंट पे तो हम लोग क्या बोलेंगे, उसको कंसिस्टेंट सिस्टम बोलेंगे और उसमें कितना सोल्यूशन मिलेगा, एक सोल्यूशन मतलब यूनिक सोल्यूशन मिलेगा। और यूनिक सोल्यूशन की कंडीशन क्या होती है, a one upon a two is not equal to b one upon b two. आगे बढ़ते हैं केस टू की तरफ। When two lines are coincident that is overlap each other then the system of equations is called consistent with infinitely many solutions. दोनों लाइन ओवरलैप कर जाए, एक के ऊपर एक दो लाइन अगर हम आ जाए, ओवरलैपिंग लाइन्स आ जाए, तो उस केस में कितने सोल्यूशन मिलते हैं, इनफाइनाइट सोल्यूशन मिलते हैं। और इक्वेशंस को देख के आप कैसे बताएंगे कि उसके इनफाइनाइट सोल्यूशन आएंगे, जब a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two आ जाए तो वो दोनों लीनियर इक्वेशंस कैसे कहे जाएंगे, they will said to be consistent with infinite solution. जैसे मैं एग्जांपल दे दूं, x plus y is equal to seven और दूसरा है two x plus two y is equal to fourteen. ये दोनों लीनियर इक्वेशन में जब a one upon a two निकालेंगे तो वन बाई टू आएगा, b one upon b two निकालेंगे वन बाई टू आएगा, c one upon c two भी निकालेंगे तो वन बाई टू आएगा। तो a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two. तो इस केस में हमको कितने सोल्यूशन मिल जाएंगे, इनफाइनाइट सोल्यूशन मिल जाएंगे। लाइंस कैसी होगी, ओवरलैपिंग लाइंस होगी, और सिस्टम कैसा होगा, कंसिस्टेंट होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इनकंसिस्टेंट सिस्टम क्या होता है। Inconsistent system of linear equation, शुरू में ही मैंने बताया था कि अगर कोई सोल्यूशन न मिलता हो तो ऐसे हम सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, inconsistent system of linear equation बोलते हैं। डेफिनेशन देखिए, a system of two linear equations in two unknown variables is said to be inconsistent if it has no solution, that is lines are parallel to each other. अगर दो लाइन पैरेलल हो जाए, पैरेलल हो जाए तो कहीं इंटरसेक्ट नहीं करेगा, कोई कॉमन पॉइंट ऐसा नहीं आएगा कि जो दोनों का सोल्यूशन हो, है ना। इस केस में हमें नो सोल्यूशन मिलता है। और नो सोल्यूशन की कंडीशन क्या होती है, a one upon a two is equal to b one upon b two is not equal to c one upon c two. जैसे मैं एग्जांपल दे दूं आपको, x plus y is equal to seven और ले लेते हैं x plus y is equal to eight. तो यहाँ पे a one upon a two one है, a one upon a two is equal to one और b one upon b two भी हमारे पास कितना है, वन है, but c one upon c two कितना है, सेवन बाई एट है। तो a one upon a two is equal to b one by b two but not equal to c one upon c two. इस केस में हमको क्या मिलते हैं, इस केस में नो सोल्यूशन मिलता है। और अगर नो सोल्यूशन मिलेगा तो सिस्टम हमारा कैसा हो जाता है, inconsistent system of linear equations कहे जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आपने इसका देख लिया कि linear pair of linear equations क्या होते हैं या सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस क्या होते हैं, साथ ही साथ उसका ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, कब यूनिक सोल्यूशन मिलते हैं, कब इनफाइनाइट सोल्यूशन मिलते हैं, कब नो सोल्यूशन मिलता है। अब इसके बाद बात आती है कैसे सॉल्व करेंगे ना, method of solving linear equations in two variables. तो there are two methods to represent the and solve these equations. पहला ग्राफिकल मेथड है ना, पहले हम लोग बात करें किसका, ग्राफिकल मेथड का। A pair of linear equations is represented by two lines in a graph and, uh, when which are shown in the above graphs. इसका क्या मतलब हुआ, जैसे आपको दे दिया जाए कि इसको सॉल्व करिए, x plus y is equal to seven और x minus y is equal to two, मान लीजिए इसको आपको सॉल्व करना है तो हम लोग क्या करेंगे, इसका जो है कोऑर्डिनेट एक्सिस पे, मतलब ग्राफ पेपर पे इसका क्या बनाएंगे, ग्राफ बनाएंगे। इसका ग्राफ दो लाइन आएगी, ग्राफ बनाना आप जानते हैं, नाइन्थ क्लास में भी आपने सीखा है, ठीक है। देखिए इसलिए क्या करेंगे, पहले क्वेश्चन के लिए टेबल बनाते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं एक्स और यहाँ लिख देते हैं वाई। एक लाइन ड्रॉ करने के लिए हमको दो पॉइंट की जरूरत पड़ती है। एक बार हम एक्स इज इक्वल टू अगर जीरो पुट कर दें पहले इक्वेशन में तो वाई की वैल्यू सेवन आएगी, और अगर y is equal to zero put कर दें तो एक्स की वैल्यू सेवन आएगी, ठीक है। उसके बाद दूसरे लीनियर, दूसरा जो लीनियर इक्वेशन है उसके लिए भी एक टेबल बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या बनाएंगे एक्स और यहाँ पे क्या बनाएंगे वाई। तो जब x is equal to zero रखेंगे तो वाई की वैल्यू माइनस टू मिलेगी, y is equal to zero रखेंगे तो एक्स की वैल्यू टू मिलेगी। तो चलिए पहली लाइन को ड्रॉ करते हैं, जीरो सेवन, तो जीरो सेवन वाई एक्सिस पे होगा, मान लीजिए ये जीरो सेवन आ गया और सेवन जीरो हमारा एक्स एक्सिस पर आएगा, एक लाइन ऐसी बन जाएगी, ठीक है। और दूसरी लाइन को बनाना चाहें जीरो माइनस टू, तो ये वाई एक्सिस पर आएगा जीरो माइनस टू, ठीक है, और टू जीरो, टू जीरो कहाँ पे आएगा, टू जीरो हमारा एक्स एक्सिस पे आएगा। तो अगर इस लाइन को हम ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस तरीके से आएगा। तो देखिए ये जहाँ पे मीट करेगा इस पॉइंट को यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा और यहाँ पे इसका क्या आ जाएगा, वाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा। मतलब इस पॉइंट का जब हम कोऑर्डिनेट लिख लेंगे तो वही हमारा क्या हो जाएगा, इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का क्या हो जाएगा, सोल्यूशन आ जाएगा। मतलब ये जो कॉम, ये जो पॉइंट आएगा ये पॉइंट कॉमन है, मतलब दोनों लाइन पे पड़ता है। ये पॉइंट पहले लाइन पे भी मिलता है और ये पॉइंट दूसरे लाइन पे भी पड़ता है। मतलब पहली लाइन भी इस पॉइंट से पास होती है और दूसरी लाइन भी इस पॉइंट से पास होती है। ये पॉइंट जो दोनों में कॉमन है तो ये हमारा इसका क्या हो जाता है, कॉमन सोल्यूशन हो जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से ग्राफ बना के भी अगर आपको सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन दिए जाए तो उसको क्या किया जा सकता है, सॉल्व किया जा सकता है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ग्राफिकल सॉल्यूशन के बाद हमको देखना है कि अलजेब्रिक मेथड्स क्या होते हैं। ठीक है, तो अलजेब्रिक मेथड में देखिए क्या है, it includes two methods to find the solution of a pair of linear equations. पहला सब्स्टिट्यूशन मेथड और दूसरा होगा एलिमिनेशन मेथड। पहले सिलेबस में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड भी हुआ करता था जिसको अब सिलेबस से हटा दिया गया है। ठीक है, तो सब्स्टिट्यूशन मेथड में क्या होगा, if we have a pair of linear equations in two variables x and y, then we have to follow certain steps to solve them using substitution method. तीन स्टेप्स हैं। स्टेप वन क्या है, find the value of one variable say y in terms of another variable that is x from either equation whichever is convenient. Step two क्या है, substitute the value of y in other equation and reduce it to an equation in one variable that is in terms of x which can be solved. Step 3, substitute the value of x or y obtained in step 2 in the first equation and obtain the value of other variable. ठीक है, तो जरा एक एग्जांपल देके मैं समझाता हूँ आपको। जैसे मान लिया कि दे दिया गया सॉल्व करना हमें x plus y is equal to two और x minus y is equal to one, इसको हमको सॉल्व करना है। इसको हम कह देंगे इक्वेशन नंबर वन, इसको कर देंगे इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, इसको अगर हमको सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करना है तो पहले इक्वेशन से मैं x की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो x is equal to कितना आ जाएगा, टू माइनस वाई आ जाएगा। इसको हम बोल देते हैं इक्वेशन नंबर थ्री। अब ये x की वैल्यू हमने इक्वेशन नंबर वन से निकाली थी, इसको इक्वेशन नंबर टू में पुट कर देते हैं। इक्वेशन नंबर टू हमारे पास क्या है, x minus y is equal to one. X यहाँ पे कितना पुट करेंगे, टू माइनस वाई पुट करेंगे। तो two minus y minus y is equal to कितना आ गया वन। इसका मतलब two minus two y is equal to one. तो यहाँ से two y is equal to two minus one, one आ जाएगा। तो यहाँ से y की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, वन बाई टू आ जाएगी। अब अगर y की वैल्यू वन बाई टू आ गई तो इसको इक्वेशन नंबर थ्री में पुट कर देते हैं। ठीक है, तो इक्वेशन नंबर थ्री में अगर हम लोग पुट कर दें तो x is equal to कितना हो जाएगा, टू माइनस वाई कितना हमारे पास वन बाई टू, तो टू टू जा फोर, फोर माइनस वन कितना आ जाएगा, थ्री बाई टू। तो इस linear of system of linear equation का सोल्यूशन कितना आ गया, x is equal to three by x is equal to three by two and y is equal to one by two. इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का क्या हो गया, सोल्यूशन हो गया, और यही मेरा क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सब्स्टिट्यूशन मेथड बोलते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एलिमिनेशन मेथड देखिए क्या होता है। Study the steps to be followed in the elimination method. ठीक है, एलिमिनेशन मेथड में क्या करना है, पहला step, multiply both the equations by some suitable non-zero constant to make the coefficient of one variable numerically equal. Second step, add or subtract one equation from the other so that one variable gets eliminated. Third step, solve the equation in one variable so often to get its value. Step 4, substitute the calculated value of variable in any one of the given equation to find the value of the other variable. तो जो मैंने अभी आपको इक्वेशन दिया था वो क्या था, x plus y is equal to two और x minus y is equal to one. X plus y is equal to two, x minus y is equal to one. मान लिया कि मुझे इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे चाहे तो x के कोफिशिएंट को बराबर कर लीजिए, चाहे तो y के कोफिशिएंट को आप न्यूमेरिकली बराबर कर लीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पे x का कोफिशिएंट वन है, यहाँ पे भी वन है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे y का कोई भी कोफिशिएंट वन है और नीचे वाले में y coefficient minus one है। ठीक है, अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, अरे अगर इन दोनों इक्वेशंस को हम लोग ऐड कर दें, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, plus y minus y cut जाएगा और एक्स और एक्स में कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। तो टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री, थ्री बाई टू आ जाएगी। अब ये एक्स की वैल्यू पहले इक्वेशन में पुट कर दें तो कितना हो जाएगा, एक्स, एक्स कितना है हमारे पास थ्री बाई टू और plus y is equal to two, तो यहाँ से वाई की वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू। तो इस तरीके से देखिए ये इक्वेशन हमारा एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व हो गया। तो यहाँ पे तो कोफिशिएंट आप एक्स और वाई बराबर थे तो आसानी से आपने एलिमिनेट कर लिया। कभी-कभी ऐसा भी होगा कि एक्स और वाई कोफिशिएंट आप बराबर नहीं होंगे, उसको आपको बराबर करना होगा। जैसे देखिए three x plus five y is equal to seven और two x plus nine y is equal to eight. मान लीजिए इस तरीके के दो लीनियर इक्वेशन आपको दिए हैं, इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है। देखिए हम लोग इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे ना तो एक्स का कोफिशिएंट सेम है ना तो वाई का कोफिशिएंट सेम है, तो क्या करेंगे हम लोग, पहले इक्वेशन में हम लोग अगर एक्स के कोफिशिएंट को सेम करना है तो पहले इक्वेशन में टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं और दूसरे इक्वेशन में कितने से मल्टीप्लाई कर देते हैं, थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इससे क्या फ़ायदा होगा, पहले में टू से मल्टीप्लाई कर दें तो six x plus two five जा कितना होगा ten y is equal to कितना आ जाएगा फोर्टीन। दूसरे में थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो six x plus nine three जा twenty seven y is equal to nine eight जा कितना आ जाएगा सेवेंटी टू। तो आप देख पा रहे होंगे कि एक्स का जो कोफिशिएंट है वो क्या हो गया, सेम हो गया। अब हम लोग सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन से क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। यहाँ पे माइनस माइनस और माइनस लिखना होगा, ठीक है, तो ये कैंसिल हो जाएगा। Ten y minus twenty y minus seventeen y आ जाएगा, ठीक है, माइनस सेवनटीन वाई, और, और राइट में हमको क्या मिलेगा, फोर्टीन माइनस सेवेंटी टू, ठीक है, फोर्टीन माइनस सेवेंटी टू मिलेगा। तो फोर्टीन माइनस सेवेंटी टू करेंगे कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेल्व में से फोर गया एट, यहाँ पे बचेगा सिक्स माइनस वन कितना आ जाएगा फाइव। तो यहाँ से y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टी एट बाई सेवनटीन आ जाएगी। और जब y की वैल्यू आ जाएगी तो इसको हम लोग किसी भी इक्वेशन में, मान लीजिए फर्स्ट इक्वेशन में पुट करके y की वैल्यू किसकी वैल्यू निकाल लेंगे, x की वैल्यू निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हम लोग एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करते हैं। अब कुछ नॉलेज बूस्टर उसको देख लीजिए।
Sometimes a pair of linear equation in two variable are not linear but can be reduced to a linear form by making some suitable substitution. Here first we find the solution of the new pair of linear equations and then find the solution for the given pair of linear equations. इसका मतलब ये हो गया कि मान लीजिए कभी-कभी ऐसा इक्वेशन आपको दे दिया जाए one by x plus nine by y is equal to eight और two by x plus five by y is equal to seven, और कोई कहे इसको आपको सॉल्व करना है। फिलहाल ये लीनियर इक्वेशन नहीं है बट लीनियर इक्वेशन बनाया जा सकता है। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, मैं मान लेता हूँ let one by x is equal to a और one by y is equal to b, तो क्या मिल जाएगा पहला equation a plus nine b is equal to eight और दूसरा इक्वेशन कितना मिल जाएगा two a plus five b is equal to seven. तो इस तरीके से दो लीनियर इक्वेशन मिल जाएंगे। तो इनको आप दोनों को सॉल्व करके पहले तो आप ए और बी की वैल्यू निकाल लेंगे, उसके बाद ए और बी की वैल्यू जब आप यहाँ पे पुट करेंगे तो आपको किसकी वैल्यू मिल जाएगी, एक्स और वाई की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, दूसरा नोट यहाँ पे क्या देखिए, suppose speed of a boat in still water is x kilometre and speed of stream is y kilometre, then the speed of boat in down stream is x plus y and the speed of boat in up stream is x minus y. अभी अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम क्या होता है, मान लीजिए देखिए एक नदी है, ठीक है, एक रिवर है आपके पास, और सपोज मान लिया वो इधर की तरफ फ्लो कर रहा है, ठीक है, और अगर आपका जो बोट है, अगर आपका बोट भी अगर इसी डायरेक्शन में जिधर पानी बह रहा है उधर के डायरेक्शन में जाता है, तो इस डायरेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, डाउन स्ट्रीम डायरेक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डाउन स्ट्रीम बोलते हैं। तो उस केस में कहा जा रहा है कि अगर मान लीजिए पानी का स्पीड कितना एक्स है और बोट का स्पीड वाई है, तो डाउन स्ट्रीम वाले केस में, अ, ये जो नाव है या जो बोट है कितनी स्पीड से आगे जाएगा, एक्स प्लस वाई की स्पीड से आगे जाएगा, क्योंकि दोनों की स्पीड जुड़ जाएगी। और अगर मान लीजिए कि पानी इधर बह रहा है और बोट हमारा इधर जा रहा है, इधर के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अप स्ट्रीम वाला केस बोलते हैं। और अप स्ट्रीम वाले केस में बोट वाली स्पीड में से हम लोग पानी की स्पीड को माइनस कर देते हैं, मतलब कितना हो जाएगा, वाई माइनस एक्स हमारा, अ, रिजल्टेंट क्या हो जाता है, स्पीड हो जाता है। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम लोग कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की तरफ। देखिए पहला क्वेश्चन है, which of the following methods is oblique are used to find the solution of a pair of linear equation algebraically. करें सब्स्टिट्यूशन मेथड का इस्तेमाल करें, सही है। एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करते हैं, सही है। Either substitution or elimination method, गलत बात है। Both substitution and elimination method, तो ज़्यादा करेक्ट ऑप्शन कौन सा, डी ऑप्शन करेक्ट है कि हम लोग, अ, pair of linear equation को सॉल्व करने के लिए अलजेब्रिक मेथड कौन सी इस्तेमाल करते हैं, सब्स्टिट्यूशन एंड एलिमिनेशन मेथड इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, बढ़ते क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ये क्वेश्चन सीबीएसई 2023 में पूछा जा चुका है। करें three chairs and one table का कॉस्ट कितना, 900। फिर five chair and three table का कॉस्ट कितना है, 2100। If cost of one chair is x, cost of one table is y, then situ-, this, then the situation can be represented algebra-, algebraically by what. अब देखिए एक टेबल का कॉस्ट कितना, एक चेयर का कॉस्ट कितना, वन एक्स है, एक चेयर का कॉस्ट है एक्स रुपया, ठीक है, तो चले, और एक टेबल का कॉस्ट कितना है, कॉस्ट ऑफ वन टेबल, एक टेबल का कॉस्ट कितना है, वाई रुपया। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन क्या दिया गया, तीन चेयर है हमारे पास, तीन चेयर है तो उस एक चेयर का दाम एक्स रुपया है, तो तीन चेयर का कॉस्ट कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। और एक टेबल है तो एक टेबल का कॉस्ट कितना वाई है, तो three x plus y total cost हो गया। और उन्होंने कहा कि टोटल कॉस्ट कितना नाइन हंड्रेड है, तो कितना हो जाएगा, three x plus y is equal to nine hundred. ये मेरा पहला इक्वेशन हो जाएगा। दूसरे क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है, if the cost of, sorry, दूसरे क्वेश्चन कहा जा रहा है फाइव चेयर्स हैं, तो एक चेयर का कॉस्ट एक्स है तो फाइव चेयर का कॉस्ट कितना हो जाएगा, फाइव एक्स। और थ्री टेबल हैं तो थ्री टेबल का कॉस्ट कितना हो जाएगा, थ्री वाई हो जाएगा। तो टोटल कितना हो जाएगा, और टोटल कॉस्ट कितना दिया, ट्वेंटी वन हंड्रेड। तो इस तरीके से इन दोनों इक्वेशन को हम लोग अल्जेब्रिकली क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आइए ऑप्शंस में देखते हैं। तो three x plus y is equal to nine hundred, three x plus y is equal to nine hundred और फाइव एक्स, देखिए पहले इक्वेशन में three x plus y is equal to nine hundred तो है, लेकिन दूसरा इक्वेशन क्या है, फाइव एक्स प्लस, यहाँ पर three x plus five y है और हमें चाहिए five x plus three y. इसका मतलब ये ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए दूसरा हमारा जो ऑप्शन है वो क्या है, सेकंड ऑप्शन। तो second option x plus three y, मुझे तो चाहिए थ्री एक्स प्लस वाई, तो ये एलिमिनेट हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन है three x plus y is equal to nine hundred और five x plus three y is equal twenty one hundred. तो इस तरीके से हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और डी ऑप्शन हमारा एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कहा जा रहा है, given below is the graph representing two linear equations by the lines A B and C D respectively. What is the area of the triangle formed by these two lines and the line x बराबर zero. Question CBSE sample question paper 2021 में पूछा जा चुका है। तो पहले आपको ये समझना पड़ेगा ये line x is equal to zero क्या होता है। Line x is equal to zero, देखिए जो एक्स एक्सिस होता है वो भी एक लाइन होती है और एक्स एक्सिस से जितने भी पॉइंट्स होते हैं उसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है। तो कहा यह जाता है कि एक्स एक्सिस का जो इक्वेशन होता है वो क्या होता है, y is equal to zero. और वाई एक्सिस का इक्वेशन कभी भी आपको लिखना हो तो हम लोग क्या लिखते हैं, x is equal to zero. ठीक है, इसको आपको ध्यान में रखना है। ये एक्स एक्सिस का इक्वेशन कितना होता है, y is equal to zero, और वाई एक्सिस का इक्वेशन कितना होता है, x is equal to zero. तो यहाँ पे दो लाइन दी गई, लाइन ए बी सी डी और एक कहना line x is equal to zero, मतलब वाई एक्सिस की बात की जा रही है। तो इसको अगर थोड़ा हाईलाइट करें कि कौन से ट्रायंगल की बात की जा रही है, तो ये देखिए वाई एक्सिस और ये लाइन ए बी और एक सी डी लाइन है, ये ए बी और सी डी ये दो लाइन है। तो यहाँ पे ये ट्रायंगल जो बन रहा है ये पूछ रहे हैं कि इसका एरिया क्या होगा, है ना, what is the area of this, this triangle. ठीक है, तो देखिए इस ट्रायंगल में अगर हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें इस तरीके से, देखिए ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिए, तो परपेंडिकुलर हमारा कितना हो जाएगा, ये लेंथ कितनी है, टू लेंथ है, है ना, ये लेंथ कितनी है, टू है। और इसका जो बेस है ऊपर की तरफ देखिए जीरो से ऊपर कितना गया फोर, और जीरो के नीचे कितना माइनस टू, मतलब टोटल लेंथ कितना सिक्स है। ठीक है, इसका जो बेस है वो कितना सिक्स है और इसकी जो हाइट है वो कितनी है, टू है। और इस ट्रायंगल का मुझे क्या निकालना है, एरिया निकालना है। तो एरिया का फार्मूला क्या होता है, one by two into base into height. तो इसमें अगर वैल्यू पुट कर दें तो वन बाई टू और बेस कितना हो जाएगा सिक्स और हाइट कितनी हो जाएगी टू, तो यहाँ से टू टू कट जाएगा तो हमारा आंसर आ जाएगा सिक्स स्क्वायर यूनिट्स। तो इसका मतलब सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। कभी कभी स्टूडेंट के एग्जाम में गलती क्या करते हैं, जब बेस ये देखते हैं तो वो ये ऊपर की तरफ कितना फोर यूनिट है और नीचे की तरफ कितना माइनस टू यूनिट है, तो फोर में से माइनस टू कर देते तो टू आ जाता है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होती है, तो ऊपर का लेंथ फोर यूनिट है और नीचे का लेंथ कितना टू यूनिट है। इसका मतलब जो इसका बेस होगा टोटल कितना होगा सिक्स यूनिट होगा, और जो इसकी हाइट है वो कितनी हो जाएगी टू यूनिट हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से इसका एरिया सिक्स स्क्वायर यूनिट आ जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। ये क्वेश्चन सीबीएसई 2023 में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन क्या है? The point of intersection of the line represented by three x minus y is equal to three and the y axis is given by what. मतलब कह रहे हैं कि अगर इस लाइन को हम ड्रॉ करें तो ये वाई एक्सिस को कहाँ पे कट करेगा। तो कोई भी लाइन वाई एक्सिस को वहाँ पे कट करती है, जहाँ भी कट करती है वहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट कितना होता है, जीरो होता है। ठीक है, तो एक्स कोऑर्डिनेट जीरो आना चाहिए। इसका मतलब सी ऑप्शन तो कभी भी करेक्ट नहीं हो सकता, डी ऑप्शन कभी भी करेक्ट नहीं हो सकता। ठीक, अब देखिए अगर x is equal to zero हो गया, इस लाइन में अगर हम पुट कर दें three x minus y is equal to three में x is equal to zero put कर दें तो कितना आ जाएगा minus y is equal to three, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी माइनस थ्री आ जाएगी। तो यहाँ पे y is equal to minus three रख दें, इसका मतलब ये लाइन वाई एक्सिस को कहाँ पर कट करेगी, जहाँ जीरो कामा माइनस थ्री पे कट करेगी। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन सीबीएसई 2021 पूछा जा चुका है। कहा जा रहा है the values of x and y satisfy the two equations this and this respectively are what. देखिए ऐसे क्वेश्चन को दो तरीके होते हैं, या तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए और दूसरा तरीका होता है इसको ऑप्शन से चेक कर लीजिए। तो चलिए हम लोग इसको ऑप्शन से चेक करते हैं। तो thirty two x plus thirty three y is equal to thirty four, ये पहला इक्वेशन है। इसमें हम पहला ऑप्शन पुट करते हैं x is equal to minus one और y is equal to two. X is equal to minus one put करेंगे तो थर्टी टू और y is equal to two put करेंगे तो y is equal to two put करेंगे कितना आ जाएगा सिक्सटी सिक्स हो, जा, हो जाएगा, सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। और सिक्सटी सिक्स में से मुझे कितना घटाना, थर्टी टू घटाना और थर्टी फोर आना चाहिए। सिक्स माइनस टू कितना हो गया फोर, सिक्स माइनस थ्री कितना हो गया, सिक्स माइनस टू कितना हो गया फोर और सिक्स माइनस थ्री कितना हो गया थ्री, थर्टी फोर आ रहा है और राइट में भी थर्टी फोर है। तो इसने तो पहले इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दिया। चलिए दूसरा इक्वेशन क्या है उसको भी देखें सेटिस्फाई करता है कि नहीं। तो thirty three x plus thirty two y is equal to thirty one. अब इसमें हम लोग कितना पुट करेंगे, x is equal to minus one put कर देते हैं तो कितना आ जाएगा माइनस थर्टी थ्री और वाई इज इक्वल टू कितना पुट करना है टू पुट करना है, तो टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। अब सिक्सटी फोर में से अगर थर्टी थ्री को माइनस कर दें तो कितना हो जाएगा, फोर में से थ्री गया वन, सिक्स माइनस थ्री कितना होगा थ्री, तो थर्टी वन आ गया। इसका मतलब ये हो गया कि x is equal to minus one, y is equal to two, इन दोनों इक्वेशन को क्या करता है सेटिस्फाई करता है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये question two thousand CBSE sample question paper twenty three twenty four में पूछा जा चुका है। कहा जा रहा है the given pair of linear equation is non intersecting, which of the following statement is true. देखिए यहाँ पर दो पैरेलल लाइन दिखाई गई है और नीचे कुछ कंडीशन लिखे गए हैं, आपको बताना कौन सा कंडीशन इसके लिए ट्रू होगा। तो पहला कंडीशन है A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. तो इसमें मतलब लाइन कैसी आती है, कोइंसिडेंट लाइन्स या ओवरलैपिंग लाइन आती है।
A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two, इस समय लाइन पैरेलल होती है और उस समय उसका कोई सोल्यूशन नहीं होता। तो यही हमको चाहिए भी, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सी ऑप्शन में हमारा क्या हो जाएगा, यूनिक सोल्यूशन आ जाएगा, और डी ऑप्शन में हमारा, तो ये सी और डी ऑप्शन हमारे सब क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन, ये क्वेश्चन सीबीएसई 2023 और सैंपल क्वेश्चन पेपर 2021 में पूछा जा चुका है। कहा जा रहा है the pair of linear equations x is equal to a and y is equal to b graphically represents lines which are. अब देखिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि अगर x is equal to कोई कांस्टेंट लिखा रहे तो ये लाइन क्या होती है, पैरेलल टू वाई एक्सिस होती है। ये लाइन क्या होती है, पैरेलल टू वाई एक्सिस होती है। और अगर y is equal to कोई कांस्टेंट लिखा हो तो आपको समझ लेना है ये एक लाइन है पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है। ठीक है, जैसे भाई एग्जाम्पल मैं आपको दे दूं, कोई कहे आपसे कि x is equal to three draw, x is equal to three line को ड्रॉ करना है, तो आपको पता लगा कि ये लाइन क्या है, पैरेलल टू वाई एक्सिस आएगी। तो एक्स पे थ्री जाना है, वन टू थ्री, और थ्री जाने के बाद यहाँ पे वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन बना देनी, तो ये लाइन बन गई y is equal to x is equal to three line बन गई। इसी तरीके से कोई आपसे कहे कि y is equal to four line बनाना है, तो कंफर्म हो गया ये line parallel to x axis होगा। ठीक है, पैरेलल टू हमारा, सॉरी ये वाई इज इक्वल, हाँ ये लाइन हमारा क्या होगा, parallel to x is equal to three बनाना था, अब हमें y is equal to four बनाना है, तो ये line parallel to x axis होगा। अब मुझे वाई पे कितना जाना, फोर जाना, वन टू थ्री फोर, और यहाँ पे एक लाइन बना देना है। ये लाइन हमारे हो गई पैरेलल टू एक्स एक्सिस, और इस लाइन का नाम क्या होगा, y is equal to four हो गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मुझे जो बनाना है x is equal to a बनाना है, तो एक्स पे ए यूनिट जाएंगे हम, ऐसे मान लीजिए यहाँ पे मान लीजिए ए यूनिट आ गया, तो यहाँ पे एक लाइन बना देते हैं। ठीक है, ये, ये सपोज हमारी लाइन कितनी हो गई, x is equal to a हो गई। ठीक है, अब हमें बनाना y is equal to b, तो वाई पे बी जाएंगे वन टू थ्री फोर ऐसे करके मान लीजिए मान लीजिए ये बी डिस्टेंस आ गया, तो यहाँ पे एक लाइन बना देंगे y is equal to b, तो इस लाइन का नाम कितना हो गया, y is equal to b हो गया। ये लाइन हो गई x is equal to a। अब देखिए ये दोनों लाइन क्या करती हैं, ये दोनों लाइन यहाँ पे क्या करती है, इंटरसेक्ट करती है। इस पॉइंट कोऑर्डिनेट लिखना चाहें तो एक्स कोऑर्डिनेट कितना है यहाँ पे, एक्स पे कितना चले हैं आप, ए चले हैं, और वाई पे कितना चले हैं आप, बी चले हैं। तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, ए कामा बी हो जाएगा। तो करेंगे दोनों लाइन पैरेलल होगी, गलत बात है। ये करें इंटरसेक्टिंग होगी और इंटरसेक्ट करेगा बी कामा ए पे, ये भी गलत बात है। करे कोइंसिडेंट होगी, कोइंसिडेंट तो नहीं है। करे इंटरसेक्टिंग होगी और ए और बी पे इंटरसेक्ट करेगा, ये हमारा डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। ये क्वेश्चन सीबीएसई 2024 में पूछा जा चुका है। ठीक है, तो देखिए क्या है ये question. If a pair of linear equation in two variables is consistent then the lines represented by two equations are what. अब ये कंसिस्टेंट कब होता है, या तो लाइन इंटरसेक्ट करेगा तब हमको सोल्यूशन मिलता है, या तो लाइन कैसी हो जाए, ओवरलैपिंग लाइन हो जाए तब हमको सोल्यूशन मिलता है। तो ये कह रहे हैं कि then the line represented by two equations are always intersecting. Always intersecting नहीं होगा, ये कह रहे हैं पैरेलल हो ही नहीं सकता, ऑलवेज कोइंसिडेंट नहीं हो सकता। करें इंटरसेक्टिंग या कोइंसिडेंट, बिल्कुल इंटरसेक्टिंग होगा तो भी हम लोग उसको क्या बोलते हैं, कंसिस्टेंट बोलते हैं, और अगर ओवरलैपिंग होता है या कोइंसिडेंट होता है तब भी उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोइंसिडेंट बोलते हैं। अ, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, consistent system of linear equations बोलते हैं। तो इस तरीके से डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ।
In the given figure graph of two linear equations are shown, the pair of these linear equations is, question CBSE 2024 में पूछा जा चुका है। अब देखिए लाइन पैरेलल तो है नहीं, थोड़ा सा झुका हुआ है, तो ये आगे इसको जब हम बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ये लाइन क्या करेगी, इंटरसेक्ट करेगी। ये लाइन हमारी कैसी इंटरसेक्टिंग लाइन्स है, इसका मतलब इसका सोल्यूशन मिलेगा। सिस्टम कैसा होगा, कंसिस्टेंट सिस्टम होगा विथ यूनिक सोल्यूशन होगा। पहले हम कह रहे हैं consistent with unique solution correct है, consistent with infinitely many solution overlapping तो नहीं है। फिर कह रहे हैं इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट नहीं होगा क्योंकि कट करेगा ये एक जगह पे। और चौथे ऑप्शन में कह रहे हैं इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट तो हो ही नहीं सकता है, है ना। डी ऑप्शन भी हमारा क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। इस तरीके से ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10 कहा जा रहा है a pair of linear equation which has a unique solution x is equal to 2 and y is equal to minus three is what. अब देखिए इसका भी तरीका ये हो जाएगा कि बेहतर होगा इसको हम ऑप्शन से चेक कर लें कि x is equal to 2 और y is equal to minus three किसको सेटिस्फाई करता है। पहले हम पुट करें तो two minus three minus one नहीं आया, ये पहला इक्वेशन हमारा है x plus y is equal to one. अगर x is equal to two put करें, y is equal to three minus three, तो लेफ्ट में माइनस वन राइट में प्लस वन बराबर तो नहीं आया, ए ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। दूसरे में पुट करते हैं तो टू टू जा four, four minus fifteen minus eleven, ठीक है। और दूसरे में पुट करें यहाँ पे फोर एक्स में तो एट और एट माइनस थर्टी तो आ जाएगा eight minus thirty minus twenty two. B को सेटिस्फाई कर रहा है, आप चेक कर लीजिए। बी ऑप्शन हमारा कितना है, two x plus five y is equal to minus eleven और एक्स की वैल्यू कितनी है, two, y is equal to minus three, two रखेंगे तो six, y is equal to minus three रखेंगे फिफ्टीन, तो सिक्स माइनस फिफ्टीन कितना आ जाएगा, x is equal to two रखना, टू टू जा फोर, फोर माइनस फिफ्टीन कितना आ जाएगा माइनस इलेवन और राइट में भी कितना माइनस इलेवन, तो ये सेटिस्फाई हो गया। इसी में दूसरा इक्वेशन दिया था four x plus ten y is equal to minus twenty two, इसमें अगर एक्स इज इक्वल टू कितना पुट कर दे टू, तो फोर टू जा कितना होगा eight, y is equal to minus three तो minus thirty, eight minus thirty मतलब माइनस ट्वेंटी टू, राइट में भी कितना माइनस ट्वेंटी टू, सेटिस्फाई हो गया, मतलब ये इसका क्या हो जाएगा सोल्यूशन हो जाएगा। तो इस तरीके से C option D option eliminate हो जाएंगे और कौन सा हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो स्टूडेंट आज के लेक्चर को मैं यही समाप्त कर रहा हूँ। होप सो आपको जो है ये चीज़ें समझ में आई होंगी, वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक का बटन दबाना नहीं भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर करिएगा। तो इसके आगे के नेक्स्ट जो क्वेश्चन हैं उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you very much.